Welcome back in our YouTube channel V2 Academy. इस बार jee main 2022 के एग्जामिनेशन में जो भी एस्पिरेंट अपीयर होने वाले हैं, इस वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा शुरू से लेकर अंत तक, क्योंकि दोस्तों इस बार jee main 2022 के एग्जामिनेशन में पांच मेजर चेंजेस की गई है। ठीक है, क्या कुछ वो चेंज है, एक एक करके पांचों चेंजेस के बारे में बात करेंगे। वीडियो को पूरी ध्यान से शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। इस बार के jee main के एग्जामिनेशन में कुछ ऐसी चेंजेस है जो रजिस्ट्रेशन के टाइम पे की गई है और कुछ ऐसी चेंजेस है जो एग्जामिनेशन के टाइम पे की गई है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग ये भी जानेंगे कि रजिस्ट्रेशन के टाइम पे कौन-कौन सी चेंजेस हुई है और एग्जामिनेशन के टाइम पे कौन-कौन सी चेंजेस हुई है, और मैं इसको लेकर ऑफिशियल अपडेट में आपको दिखाऊंगा। ठीक है, सो वीडियो को पूरी ध्यान से शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप सभी के लिए मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल वाला वीडियो आने वाला है। ठीक है, कि कितने मार्क्स में कितने परसेंटाइल आपके बन जाएंगे, जिससे आपको बेस्ट एनआईटी कॉलेज या बेस्ट ट्रिपल IT college मिल सके। और अभी से टोटल आपके पास 40 डेज बच रही है। ठीक है, तो 40 डेज का एक स्ट्रेटजी वाला भी वीडियो आने वाली है कि 40 डेज में अपने आप को कैसे अच्छा स्कोर कर सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो को देखिए पूरी, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इसका फायदा आप लोग उठा सके। जैसे ही ये वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकेगी, इसलिए नोटिफिकेशन बेल को भी आप लोग दबा लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहला जो चेंज हुआ है दोस्तों यहीं पे हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे candidates are requested to fill in the application form very carefully. ठीक है, no correction will be permitted once the application form is submitted. आप लोग अपने एप्लीकेशन फॉर्म को बहुत ही केयरफुली फिल करें। अगर उसमें किसी भी प्रकार की गड़बड़ी सामने आती है तो इस बार आपको करेक्शन का मौका नहीं दिया जाएगा, ऐसा एनटीए ने कहा है। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं उस समय के डिमांड पे ये डिपेंड करेगा कि कितने लोगों का गलती हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस बार एनटीए ने साफ साफ एक नोटिस दे दिया है कि आप सभी एप्लीकेशन फॉर्म को केयरफुली फिल करें, अगर गलती निकलकर सामने आती है तो आपको करेक्शन का मौका नहीं दिया जाएगा। और इस बार ये चीज़ें हो भी सकती है क्योंकि एग्जामिनेशन आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो एंड होगी 31 मार्च 2022 यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 को इस बार एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना एंड हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद उससे एग्जामिनेशन के बीच का अगर आप गैप देखेंगे तो 15 दिन का गैप है, सोलहवें दिन आपकी एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आप इस बात को सोचिए कि एप्लीकेशन फॉर्म 31 को एंड हो जाएगी, उसके बाद 10 से लेकर के 12 दिन तक एनटीए को समय लगता है एडमिट कार्ड जारी करने में। ठीक है ना, जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म एंड होगी फिर उनको एडमिट कार्ड बनाने होंगे जल्दी जल्दी, और 10 से 12 दिन के अंदर एडमिट कार्ड को भी रिलीज करने होंगे। और एग्जामिनेशन से कम से कम 3 से 4 दिन पहले तो एडमिट कार्ड आपके जारी हो ही जाएगी। यानी कि अगर आप 16 से आपकी एग्जामिनेशन है तो 12 या फिर 13 तारीख को आपके एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों ऐसे में आप देख सकते हैं सच में इस बार आपके करेक्शन विंडो ओपन नहीं होगी क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। ठीक है, तो मेरा सबसे पहला सलाह है कि आप लोग अपने एप्लीकेशन फॉर्म को बहुत ही ज़्यादा केयरफुली फील करें, ठीक है। दूसरा जो चेंजेस है दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपके जो एग्जामिनेशन है वो दो सेक्शन में होती है, ठीक है ना, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में 60 क्वेश्चन पूरा कंपलसरी होता है, टोटल 90 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से 75 क्वेश्चन आपको बनाने होते हैं। 15 क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, लेकिन 15 क्वेश्चन कौन से छोड़ेंगे आप? सेक्शन बी वाले में से पांच पांच क्वेश्चन ही करने होते हैं, ठीक है। लेकिन इस सेक्शन बी में निगेटिव मार्किंग पहले नहीं था, लेकिन इस बार आपके निगेटिव मार्किंग होगी। अगर सही आप बनाएंगे तो प्लस फोर मिलेंगे और गलत करेंगे तो माइनस वन आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो दूसरा चेंजेस यही है कि पेपर आ, पेपर में सेक्शन बी के पार्ट में जो है वो निगेटिव मार्किंग इस बार होगी, लेकिन पिछले साल की तुलना में बात करें या फिर अन्य सालों की तुलना में बात करें तो निगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, ठीक है। दूसरा बड़ा चेंज ये है। अगला चेंजेस भी काफी बड़ा है। थर्ड चेंज ये है कि जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के सर्टिफिकेट या फिर ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट जो है वो 1 जनवरी 2022 या फिर 1 जनवरी 2022 का के बाद का बना हो, यानी रिसेंट बना हो, 1 जनवरी 2022 के पहले नहीं बना हो। अगर उसके पहले बना है तो आपको वो वाला फिल नहीं करना है, ठीक है। उसके लिए एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आता है, वो आपको लगाना है। कहाँ से आपको मिलेगा सारा का वीडियो मैं बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मैं डाल दिया हूँ, तो जाकर के डिस्क्रिप्शन चेक करिए। ये सेल्फ डिक्लेरेशन वाला फॉर्म का मैं वीडियो बना दिया हूँ कि जिनके पास सर्टिफिकेट 1 जनवरी 2022 के बाद का नहीं है वो क्या कुछ करेंगे, ठीक है। अगला फोर्थ नंबर जो चेंज है, देखिए दो सेशन में आपकी एग्जामिनेशन हो रही है, एक अप्रैल सेशन और एक मई सेशन में, ठीक है ना। और दोनों सेशन के एप्लीकेशन फॉर्म अलग अलग फिल की जाएगी। पहले सेशन का एप्लीकेशन फॉर्म अभी फिल होना स्टार्ट हो चुका है जो थर्टी फर्स्ट तक होगा, और सेकेंड सेशन का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्रैल में फिल किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस बात को लेकर बिल्कुल टेंशन ना लें। काफी ज्यादा लोग मेरे पास कमेंट करते कि भैया दोनों सेशन का एप्लीकेशन फॉर्म एक ही बार फिल होगा या फिर अलग अलग होगा। तो मैं आपको बता दूं, पहले पहला सेशन का हो जाएगा, उसके बाद अप्रैल में एक बार फिर से विंडो ओपन होगी और उस समय फिर से आपका मई वाले सेशन का एप्लीकेशन फॉर्म फिर से फिल किया जाएगा, ठीक है। और अगला पांचवा सबसे बड़ा चेंजेस ये है कि इस बार 75% की क्राइटेरिया जो है वो मेन और एडवांस दोनों ही एग्जामिनेशन में हट चुकी है। यानी कि अगर आपके 75% नहीं भी बनते हैं ना एग्जामिनेशन में, ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में, तो इस बार आप एग्जामिनेशन में jee main और एडवांस के एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर करके अपना आईआईटी कॉलेज भी फिक्स कर सकते हो या फिर एनआईटी, ट्रिपल IT, कोई भी कॉलेज। यानी कि इस बार 75% के क्राइटेरिया वाला फंडा हट चुका है, ठीक है। तो ये पांच मेजर चेंजेज आप सभी के इस बार की एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन एंड एग्जामिनेशन में थी, ठीक है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे टॉप पे लिंक डाल दिया हूं। टेलीग्राम चैनल पे मैं मेजर अपडेट शेयर करता हूं, साथ ही स्ट्रेटेजी वाला वीडियो आने वाला है और साथ ही मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल वाला वीडियो आने वाला है। तो जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।